सर्दियों के मौसम में मार्केट में बहुत सारी हरी सब्जियाँ मिलती हैं, लेकिन उनको एक ही टाइप से बना बना के खा के हम बोर हो गए हैं। तो चलिए आज नए तरीके से बनाते हैं हरी सब्ज़ी। तो आज मैं यहाँ पे मेथी और मटर की सब्ज़ी बनाने वाली हूँ, लेकिन उससे पहले हम यहाँ पे रोटी का आटा गूंथ लेते हैं। रोटियाँ तो सब बना ही लेते हैं, लेकिन उसका आटा प्रॉपर गूंथेंगे तो रोटियाँ हमारी एकदम फुली फुली बनेगी। तो यहाँ पे मैंने दो कप गेहूँ का बारीक वाला आटा लिया है, उसके अंदर थोड़ा सा नमक डाला है और एक दो चम्मच तेल डाला है और उसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब उसके अंदर थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके हमें आटा गूंथ लेना है। हमें एकदम सॉफ्ट आटा गूंथना है, बिल्कुल भी हार्ड नहीं गूंथेंगे, नहीं तो हमारी रोटियाँ सॉफ्ट नहीं बनेगी। अब उसे ढककर 10 से 15 मिनट रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। तो चलिए अब तैयारी करते हैं सब्जी की। तो यहाँ पे मैंने ले ली है मेथी। तो यहाँ पे मैंने तकरीबन 200 ग्राम जितनी मेथी ली है और अब उसे अच्छे से धो लेना है। मेथी के ऊपर बहुत सारी मिट्टी और धूल जमा होती है, तो उसे एकदम प्रॉपर धोना बहुत ही ज़रूरी है। तो इस तरह बर्तन में पानी लेके इसे अच्छे से हम धो लेंगे। तो एक दो बार मैंने मेथी को अच्छे से धो लिया है। मेथी टेस्ट में कड़वी होती है, तो उसकी कड़वाहट थोड़ी सी कम करने के लिए उसके ऊपर मैंने डाला है एक चम्मच नमक और उसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और उसे पाँच मिनट ऐसे ही छोड़ दिया है। और अब मैं लूँगी एक कप मटर के दाने। तो मटर तो हम ऐसे ही पका सकते हैं, लेकिन मार्केट में थोड़े से सस्ते मिल रहे थे तो मैं कुछ ज़्यादा ही लेके आ गई। और अब उसे फ्रिज में ऐसे ही रखेंगे तो वो स्प्राउट होने लगते हैं, बिगड़ जाते हैं। तो मैंने उसे फ्रीज़र में स्टोर कर दिया था। फ्रीज़र में स्टोर किया है तो उसके दाने थोड़े से कड़क हो गए हैं, तो उसको पकने में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है, तो मैं उसे अलग से पका लूँगी। तो मटर को मैंने एक दो बार पानी से धो लिया है और उसके अंदर आधा ग्लास पानी डाल के उसे बॉईल करने के लिए छोड़ दिया है। मटर बॉईल हो रहे हैं तब तक हम बाकी की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई ले ली है, उसमें ले लिया है दो बड़े चम्मच तेल। तेल गर्म होते ही उसके अंदर डालेंगे एक चम्मच राई, एक चम्मच जीरा और उसे ढक देंगे। ढकने से हमारा किचन थोड़ा सा कम गंदा होगा, क्योंकि राई के जो दाने हैं वो फुट फुट के इधर उधर बहुत फैल जाते हैं, तो हमारा किचन बहुत ही गंदा होता है। तो इस तरह ढकने से किचन थोड़ा सा कम गंदा होगा। राई और जीरा फूट गया है और अब इसके अंदर ऐड करेंगे एक कप हरा लहसुन। हरे लहसुन को पकने में थोड़ा सा टाइम लगता है, तो उसे ढक के एक दो मिनट हम उसे पकने देंगे। और अब यहाँ पे मेथी को हमने जो नमक डाल के छोड़ा था उसे भी पाँच मिनट हो चुके हैं, तो उसे अच्छे से निचोड़ लेंगे। इस तरह निचोड़ने से मेथी की कड़वाहट कम हो जाएगी, नमक के पानी में सारी कड़वाहट निकल जाएगी। तो चलिए यहाँ पे दो मिनट हो चुके हैं और हमारा लहसुन भी अच्छे से पक गया है। और अब इसके अंदर ऐड करेंगे दो चम्मच बेसन। बेसन ऐड करने से हमारी ये सब्जी है वो बहुत ही टेस्टी बनेगी। बेसन को एकदम लो फ्लेम पे हमें अच्छे से भून लेना है। बेसन भूनने से इसका जो कच्चापन है वो निकल जाता है और उसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। तो यहाँ पे एक दो मिनट में अच्छे से ये बेसन भून जाएगा। तो चलिए अब इसके अंदर मसाले कर लेते हैं। तो इसके अंदर डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, एक चम्मच हल्दी, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच धनिया जीरा पाउडर। और अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है।
तो ये देखिए हमारे सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं और अब इसके अंदर ऐड कर देंगे मेथी। मेथी डालने के बाद उसे अच्छे से फिर से मिक्स कर लेना है। ये सब्ज़ी आपने एक बार बना ली तो बार बार बनाओगे क्योंकि ये टेस्ट में बहुत ही अच्छी लगती है। तो अब यहाँ पे मेथी और मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं तो इसके अंदर ऐड कर देंगे मटर, जो हमने बॉईल करने के लिए रखे थे। मटर में जो पानी बच गया है वो फेंकना नहीं है क्योंकि हमें ऑलरेडी इसके अंदर पानी ऐड करना है तो मटर को हम पानी के साथ ही ऐड करेंगे। और अब उसके अंदर ऐड करेंगे आधा कप पानी। पानी मिलाने के बाद उसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और अगर ज़रूरत लगे तो थोड़ा सा और पानी ऐड करेंगे। तो ये देखिए हमारी इतनी थिक ग्रेवी बननी चाहिए। अगर आपको और लिक्विड ग्रेवी चाहिए तो इसके अंदर थोड़ा सा पानी और ऐड कर सकते हो। और अब ढककर दो मिनट एकदम लो फ्लेम पे उसे पका लेना है। तो दो मिनट में अच्छे से पक जाएगा। तो ये देखिए हमारी सब्जी ऑलमोस्ट रेडी है। और अब इसके अंदर ऐड करेंगे दो चम्मच दही और आधा चम्मच चीनी। चीनी ऑप्शनल है, अगर आपको मीठा नहीं पसंद है तो आप स्किप भी कर सकते हो, लेकिन हमारे घर में थोड़ी सी खट्टी मीठी सब्जी सबको पसंद है तो मैंने थोड़ी सी चीनी ऐड की है। और अब फिर से ढककर दो मिनट पका लेंगे। तो ये देखिए हमारी सब्जी एकदम रेडी है, टेस्ट में बहुत ही अच्छी लगती है। तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये सब्जी का टेस्ट कैसा लगा। तो चलिए अब गैस की फ्लेम ऑफ कर देते हैं और अब बना लेते हैं रोटियां। तो रोटी बनाने के लिए सबसे पहले हमें तवे को गर्म करने के लिए रख देना है। और अब मैंने यहाँ पे जो आटा गूँथा था उसे मैं फिर से गूँथ लूँगी। तो ऊपर मैंने एक चम्मच जितना ऑयल डाला है और उसे अच्छे से फिर से गूँथ लिया है। इस तरह गूँथने से आटा एकदम सॉफ्ट हो जाता है और हमारी जो रोटियां हैं एकदम फुली फुली एकदम सॉफ्ट रोटी बनती है। यहाँ पे आटे को मैंने फिर से गूँथ लिया है और अब सारे हथियार जमा कर लेंगे रोटी बनाने के लिए। तो यहाँ पे मैंने चिमटा, बेलन सब रेडी कर लिया है। तो अब यहाँ पे आटे की एक लोई ले लेंगे और उसे अच्छे से बेल लेंगे। हमने एकदम सॉफ्ट आटा गूंथा है तो हमारी रोटियाँ भी फटाफट से बेल जाएगी। तो ये देखिए कितनी आसानी से मैं उसे बेल रही हूँ और इतनी फटाफट से हमारी एक रोटी बेल के रेडी हो गई है। और अब उसे अच्छे से तवे पे सेक लेंगे। तो तवे को हमने पहले से ही गर्म रखा था तो रोटियाँ हमारी परफेक्ट बनेगी। तवा एकदम ठंडा होगा तो रोटी अच्छी नहीं बनेगी। रोटी एक तरफ से थोड़ी बहुत सीख जाए फिर उसे पलट लेना है। दूसरी तरफ से हम रोटी को थोड़ा सा ज़्यादा पकाएंगे और अब इस तरह उसे गैस के फ्लेम के ऊपर रख के उसे फुला लेंगे। तो ये देखिए हमारी एक रोटी रेडी है। पहली रोटी थोड़ी सी ऐसे ही बनती है, लेकिन बाकी सारी रोटियां अच्छी बनेगी क्योंकि पहले हमारा जो तवे का टेम्परेचर है वो एकदम परफेक्ट नहीं सेट हुआ होता है, इसीलिए पहली रोटी थोड़ी सी आड़ी टेढ़ी बनती है, बराबर फूलती नहीं है। तो ये देखिए बाकी सारी रोटियां मैंने बना ली है और सब रोटियां हमारी अच्छे से फूल रही है। तो सॉफ्ट आटा गूँथेंगे तो रोटियां हमारी एकदम परफेक्ट बनेगी। तो चलिए अब रोटी के ऊपर घी लगा लेते हैं। तो दो रोटियां लेके उसे एक दूसरे के साथ इस तरह घिस लेना है ताकि जो सूखा आटा है उसके ऊपर सारा निकल जाए। और अब थोड़ा सा घी लगा के दोनों रोटियों को एक दूसरे के साथ रगड़ लेना है। तो हमारी रोटियां भी एकदम रेडी हो गई है और अब इसको हम सर्व कर लेते हैं। तो अगर आपको आज की recipe पसंद आई हो तो please लाइक कीजिए, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय। जय श्री कृष्ण।